मारा फारी थाना चेदर से कल एक महिला को जला देने की खबर सामने आई थी आज महिला का इलाज के दोरान मौत हो गई मिर्टक महिला के पुत्र ने आरोप लगाते वे कहा था कि बलवाईयों ने उसकी मा को आग के हवाले कर दिया था पुलिस इस मामले में चार आरोपियों को हिरासत में लेकर पुछताच आरम की तो इस घटना की कुछ और ही कहानी सामने आई है पुलिस अधिक्षक आलोग प्रियदर्शी ने जानकरी देते हुए बताया कि पुलिस जाच में उपलवद वीडियो से यह बात खुल कर सामने आई है कि महिला ने खुद से ही अपने आपको आग के हवाले कर दिया था साथ ही बताया कि जमीन विवाद सहीद घरेलू विवाद के कारण महिला ने यह दुस्साहास भरा कदम उठाया था बहर हाल पुलिस अभी अपनी कारवाई में जुटी हुई है और जिसके प्रारमिक जास के उपरांत ये तथ उभर कर सामने आया है कि महिला के दौरा खुद से आग दगाने के घटना पारित की गई है और साथ ही इस घटना का जो मूल कारण है वो पारिबारिक विवाद और साथ ही जमीनी विवाद है और इलाज के दौरान आज उस महिला की जो है मृत्ती हो गई है और साथ में वकारो पुलिस के दौरा जो है अगरतर बेदीश हमत कारवाई जो है वो किया जागा